सभी को नमस्कार। मैं पुष्पलता के जी बी वी अक्कन्नापेट SIDDIPET जिला से हूँ। आज मैं नवीं कक्षा के सातवां पाठ Mera jeevan my life कविता पाठ पढ़ाने आई हूँ। इस कविता का कवयित्री सुभद्रा कुमारी चौहान जी हैं। बच्चों, आज हम एक महान व्यक्ति के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। मैं आपको कुछ चित्र दिखाऊंगी, ध्यान से देखिए और बताइए कि वह कौन है।
मदर तेरेसा बच्चों से बात कर रही हैं, उनके भावों को समझ रही है। बीमारी बच्चों को अपने बच्चों के तरह खाना खिला रही है। लाचार गरीबों की सहायता करती थी, उनके कपड़े, इलाज की पर्यवेक्षण भी करती थी। बीमार बच्चों को दवाखाना ले जाकर इलाज करवा रही है और खुद सेवा भी कर रही है। भूखे गरीब लोगों की भूख मिटा रही है और उनकी सेवाएं कर रही है। अनाथ बच्चों को अपनाकर उनकी देखभाल कर रही है। ऐसे मदर तेरेसा ने उनके जीवन को बच्चों से, गरीबों से, बीमार लोगों से ही बिताया गया। उनकी जीवन और किसी से भी बिताया नहीं गया। इस तरह उनके पूरा जीवन समाज की सेवा में ही गुजर गया। ठीक है बच्चों, आज हम मदर तेरेसा के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त किए हैं। हम प्रस्तावना का चित्र देखेंगे। यहाँ चित्र किनका है बच्चों? हाँ, अब तक हम इस मातृमूर्ति के बारे में जान चुके हैं। इनका नाम है मदर तेरेसा। चित्र के साथ एक सूक्ति भी दिया गया है। प्रार्थना करने वाले होठों से सहायता करने वाले हाथ कहीं अच्छे हैं। हाँ बच्चों, यहाँ तो सही वाक्य है। प्रार्थना करने वाले होठ केवल अपने बारे में भगवान से प्रार्थना करते हैं, लेकिन सहायता करने वाले हाथ बहुत उपकारी होते हैं। सभी की सहायता करते हैं, ठीक है बच्चों, यहाँ चित्र के अंतर कुछ प्रश्न भी दिया गया है। पहला प्रश्न, यह चित्र किनका है? यह चित्र किनका है बच्चों? हाँ, मानवता का प्रतिमूर्ति मदर तेरेसा का चित्र है। दूसरा प्रश्न देखिए, आपको समाज सेवा करना कैसा लगता है? हाँ, मुझे समाज सेवा करना बहुत अच्छा लगता है। आपको भी अच्छा लगता है ना बच्चों? ठीक है। तीसरा प्रश्न देखिए, मदर तेरेसा के जीवन से क्या प्रेरणा मिलती है? मदर तेरेसा के जीवन से हमें समाज सेवा करने की प्रेरणा मिलती है। अब पाठ का उद्देश्य देखेंगे। कविता के प्रति रुचि रखते हुए काव्य सृजन का प्रयास करना। लक्ष्य की राह में खुशहाल सुखी जीवन व्यतीत करने की प्रेरणा पाना। बच्चों, आप भी छोटे छोटे कविताएं लिखने की प्रयास करें और अपने लक्ष्य की ओर खुशी से आगे बढ़े। ठीक है। अब हम Mera jeevan कविता पाठ के कवयित्री सुभद्रा कुमारी चौहान जी के बारे में जानेंगे। सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म 13 अगस्त 1904 में नागपंचमी के दिन इलाहाबाद के निकट निहालपुर नामक गांव में हुआ था। बचपन से ही वे कविताएं रचने लगी। उनकी रचनाएं राष्ट्रीय भावना से परिपूर्ण हैं। सुभद्रा कुमारी चौहान का कविता संग्रह मुकुल, त्रिधारा, यहाँ कदम का पेड़, झांसी की रानी। सुभद्रा कुमारी चौहान का सम्मान पुरस्कार। भारतीय तटरक्षक सेना ने तटरक्षक जहाज को सुभद्रा कुमारी चौहान का नाम दिया। भारतीय डाक विभाग ने 1976 में उनके सम्मान में 25 पैसे का एक डाक टिकट जारी किया। सुभद्रा कुमारी चौहान का मृत्यु 15 फरवरी 1948 को एक दुर्घटना में आकस्मिक निधन हो गया। ठीक है बच्चों, आज का कक्षा आपको अच्छा लगा है ना? अगले कक्षा में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।